Madhya Pradesh चुनाव से पहले असंतुष्ट नेताओं का कांग्रेस में जाने का सिलसिला जारी है। बुधवार को बीजेपी के पूर्व सांसद बोध सिंह भगत, बुधनी से बीजेपी नेता राजेश पटेल और रीवा सरपंच संघ के अध्यक्ष दिलीप सिंह अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस में शामिल हुए। कांग्रेस की इस रणनीति को सियासी हलकों में ऑपरेशन पंजा का नाम दिया गया है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि कांग्रेस ने असंतुष्ट और बीजेपी के नाराज नेताओं की स्थिति को और न सिर्फ संभाग और जिला स्तर पर बल्कि ब्लॉक लेवल के नेताओं से भी संपर्क किया जा रहा है। कांग्रेस में शामिल हुए नेता भी इसी बात की तस्दीक करते नजर आ रहे हैं।
मगर उमाकांत जी का जो व्यवहार कार्यकर्ताओं के प्रति है वो बहुत ही चिंताजनक व्यवहार है उनका, जिसके कारण वहाँ काफ़ी असंतुष्ट आज भी हैं और ये तो अभी शुरुआत है, लगातार पलायन जारी रहेगा।
पंजा तो हमारा निशान है ही, मगर अब डबल पंजा हो गया। कमलनाथ जी का पंजा भी उसमें चालू कर रहा है और वो पंजा किन किन को घायल करेगा उसका उपचार भी शायद नहीं मिल पाएगा। एक हजार प्रतिशत सफल होगा और पंजे के साथ दोनों हाथ मिले हुए हैं।
हालांकि कांग्रेस में शामिल होने की शर्त कमलनाथ कई बार बता चुके हैं। जब स्थानीय कांग्रेस नेताओं की मंजूरी होगी और टिकट के लिए बिना शर्त नेता आना चाहेंगे तभी उन्हें कांग्रेस की सदस्यता मिलेगी। इससे कांग्रेस अंदरूनी कलह की गुंजाइश को भी खत्म करना चाहती है। हालांकि कई मौकों पर खाटी कार्यकर्ताओं का विरोध नजर आ चुका है। इधर बीजेपी से कांग्रेस में शामिल हो रहे नेताओं को लेकर बीजेपी का एक ही जवाब है और वो इस दल बदल को बड़ा फैक्टर नहीं मानती।
देखिए, कांग्रेस के पास में अब कुछ बचा नहीं है, थकी चुकी कांग्रेस है और वो नजर भी आ रही है। आपस में क्या लड़ाई झगड़े कांग्रेस में हो रहे हैं वो भी सरेआम दिखाई पड़ रहे हैं। कई बार थोड़े बहुत आपने 18, 13, 8 सबके चुनाव देखे होंगे तो थोड़ा बहुत आना जाना होता है। अरे 2003 में जब हम तीन चौथाई बहुमत से जीते थे तब भी हमारे से कुछ लोग कांग्रेस में गए थे, तो ये तो चलता रहता है।
चुनावी साल के बीते छह महीने में करीब 40 दिग्गज नेता कांग्रेस का दामन थाम चुके हैं और कांग्रेस कई और नेताओं के आने का दावा भी कर रही है। लेकिन क्या नेताओं का अपने पार्टी से मोह भंग होना कांग्रेस के लिए फायदेमंद साबित होगा या फिर ऑपरेशन पंजे से कांग्रेस बीजेपी का ही फायदा कर रही है? इसका जवाब आने वाला वक्त ही बता पाएगा।
सवाल नंबर एक, क्या बीजेपी की तर्ज पर कांग्रेस ऑपरेशन पंजा चला रही है? सवाल नंबर दो, क्या कांग्रेस ने असंतुष्ट नेताओं की स्थिति को पहले ही भांप लिया था? सवाल नंबर तीन, क्या नाराज नेताओं को शामिल कर कांग्रेस बीजेपी का फायदा कर रही है?
नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है ऑपरेशन पंजा। तो इधर से उधर और उधर से इधर आना कोई नई बात नहीं है, लेकिन चुनाव के पहले इसका अपना एक मनोवैज्ञानिक असर ज़रूर होता है और यही वजह है कि चुनाव के ठीक पहले ये घटनाक्रम पार्टी छोड़ने के अचानक बड़ी तेज़ी से बढ़ जाते हैं और जाहिर तौर पर समर्थकों के साथ आना जाना होता है, तो गाड़ियां आती हैं, गाड़ियां कतारें लगी रहती हैं भोपाल आने की, पार्टी कार्यालय में समर्थक रहते हैं, फला फला संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं, आंधी नहीं तूफान है, फला फला जी हैं, तमाम बातें होती हैं और चीज़ें आगे बढ़ती हैं। लेकिन असली मुद्दा जो है वो ये है कि क्या दल बदल कहीं मनोवैज्ञानिक तौर पर कोई प्रभाव मतदाता के मन में छोड़ता है या मतदाता किनारे बैठ के यही सोचता है कि चौ अब तो इधर का दल बदल का माहौल है साहब, चुनाव है तो आएंगे जाएंगे, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। और सही बात भी है, उसकी सेहत पे क्या फ़र्क पड़ना है। अगर वो ये देखे कि कोई डिलीवर करने वाला जो उसका बहुत प्रिय व्यक्ति है, जिससे उसके बहुत ही भावनात्मक ऐसे नेता भी इधर से उधर होते हैं, तब तो वो ज़रूर सोचता है कि यार ये उधर चले गए या उधर से इधर आ गए, क्या फ़र्क पड़ेगा, लेकिन बड़ी मुश्किल होती है। तो ये सिलसिला अब और तेज़ पकड़ेगा और कांग्रेस इसको एक साइकोलॉजिकल एज के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है। आज इसी पर हम बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिलिए। हमारे साथ हैं doctor Deepak Vijayvargiya, senior BJP leader, spokesperson, बहुत स्वागत करता हूं।
नमस्कार।
फिरोज सिद्दीकी साहब हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, हमारे साथ रहेंगे, बहुत इस्तकबाल।
नमस्कार।
मनोज सैनी हैं, एग्जीक्यूटिव एडिटर, हमारे साथ बुंदेलखंड के प्रवास पर हैं इन दिनों, प्रवासमय हैं इस समय पत्रकार गण जितने भी हैं मध्य प्रदेश के। कोई फला यात्रा पे है, कोई अभी हम बात कर रहे थे स्टूडियो में तो कोई जनाक्रोश को देख रहा है, कोई जन आशीर्वाद को देख रहा है। तो नाना प्रकार की छटाएं हैं इस समय चुनाव के पहले। प्रकृति के भिन्न भिन्न प्रकार के रंग हैं। हिंदी का कोई प्रोफेसर अगर लिखे कविता चुनाव के रंगों पर, अद्भुत लिखे। मनोज जी, किस तरह का रंग आप देख रहे हैं? दल बदल का ये रंग है जो गहरा तो नहीं होता, क्योंकि कई बार ये भी कहा जाता है कि जैसे मालवा की काली मिट्टी के लिए कहता है कि जब छूटती है तो निशान भी नहीं रह जाता है। तो दल बदल का भी ये क्रम है, कई बार तो ये चार चार पांच पांच बार हो जाता है। बहरहाल चलता रहेगा ये सिलसिला। लेकिन कांग्रेस का ये ऑपरेशन पंजा कैसे देखते हैं आप? जी मनोज जी। हम्म जी।
देखिए, दोनों दलों ने ये बात कही है कि जो भी आना चाहता वो आ जाए, लेकिन हमारी शर्तों पर। अमित शाह जब कुछ दिन पहले ग्वालियर में आए थे तो एक बड़ी कार्य समिति हुई। उस कार्य समिति के दौरान ऐसी खबरें आई थी, उन्होंने कहा कि जो आना चाहता है उसको आने दीजिए, चाहे वो कांग्रेस से आता है तो आने दीजिए बीजेपी में, किसी अन्य दल से आता है तो भी आने दीजिए, क्योंकि आने से एक प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
और प्रभाव शरद जी किस तरह पड़ता है आपको याद होगा, 2020 में जब चुनाव हुए, उपचुनाव हुए, तो उपचुनाव में सिर्फ ये कहा जा रहा था कि सरकार की वापसी होगी कांग्रेस की, क्योंकि जो छोड़कर गए उन पर टिकाऊ बिकाऊ तमाम तरह के आरोप लगे। लेकिन जनता के बीच में एक मैसेज कहीं ये देने में कामयाब हो गई थी भारतीय जनता पार्टी की बीजेपी वो है जो आ, जो आएगा उसके आधार पर सत्ता में वापसी कर लेगी, क्योंकि कांग्रेस अपने लोगों को संभाल नहीं पाई। वही स्थिति भारतीय जनता पार्टी में। फर्क इतना है कि वहां मंत्री विधायक पार्टी छोड़कर गए थे तो एक बड़ा असर दिखाई दिया कि जब पार्टी छोड़कर विधायक और मंत्री जा सकते हैं तो फिर किस पर विश्वास किया जाए। और इसीलिए शायद उस चुनाव में, उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली, सरकार की वापसी हो गई, शिवराज की सरकार है।
हम्म।
लेकिन अब जब 40 से ज्यादा लोग कांग्रेस भाजपा छोड़कर कांग्रेस में चले गए तो उसके पीछे एक वजह और है, भारतीय जनता पार्टी अपनी उनचालीस सीटें घोषित कर चुकी, कांग्रेस ने अभी तक अपनी एक भी सूची जारी नहीं की है। उसके बाद क्या स्थितियां होगी, मेरे पास जो जानकारी है आगामी एक महीने के भीतर भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी कुछ लोग बड़ी तैयारी में है और बीजेपी उसको बुनाने वाली है। वो कौन लोग होंगे नाम लेना उचित नहीं है, लेकिन तैयारी दोनों तरफ से है। अब किसको कितना एज, किसको कितना बढ़त मिलेगा ये बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जनता आजकल सब समझती है कि आप क्यों जा रहे हैं, क्यों आना चाहते हैं। तो मुझे लगता है ये चुनाव बड़ा दिलचस्प होने वाला है और एक कांग्रेस ने एक प्रयास जरूर किया है कि हाँ हम बढ़त लेने वाले हैं।
बिल्कुल मनोज जी, बिल्कुल जी जी। और इसमें पुरानी हिंदी फिल्मों में जीवन साहब मुझे अक्सर याद आते हैं, जो सलाहकार की भूमिका अक्सर निभाते हैं। हाँ हाँ, पल्ला कांग्रेस का भारी दिखता है, मौका है भुना लो, राम प्रकाश आगे बढ़ो, दामन थाम लो, कांग्रेस पिछड़ रही है, अब बीजेपी आने वाली है, बीजेपी के साथ रहो क्योंकि पांचवी बार बीजेपी सरकार। हाँ, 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 माफ कीजिएगा सर, थोड़ा सा रंग बदलने के लिए, क्योंकि रोज वही बातें, ये आरोप ये प्रत्यारोप, तो उसमें थोड़ा रंग भरने के, हम लोग वैसे भी नौटंकी वाले कहे जाते हैं सर, एंकर यानी नौटंकी, तो ये चलता रहेगा ये सिलसिला। लेकिन ये तय मानिए कि इस समय सलाहकार जो रास्ता दिखा रहे हैं, भैया लोग इस समय सबसे कंफ्यूज रहते हैं। कर लें भाई साहब, भाई साहब गड़बड़ तो नहीं होगी, नहीं नहीं चले चढ़ जाओ, सूली चढ़ जाओ बेटा, प्रभु भली करेंगे। डॉक्टर दीपक विजयवर्गीय।
देखिए, ऐसा है शरद जी कि चुनाव के समय ये जो आना जाना है ये पुरानी परंपरा है और आज मैं आज की बात नहीं है, उन्नीस सौ सत्तावन जब दूसरा चुनाव हुआ तभी यह आवक जावक शुरू हो गई थी, एक विचारधारा से और दूसरे विचारधारा।
हम्म, हम्म,
और आज के दौर में तो मैं समझता हूँ कि सभी लोग विकास के एजेंडे पे हैं, विचारधारा तो इतनी कोई अहम बात बची नहीं है। तो ऐसे में जिसको संभावनाएं जहाँ दिखती हैं, कई बार नेता पाला बदलने की कोशिश करते हैं, लेकिन 10, 20, 50 आदमी या 150 आदमी इधर उधर जाए उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के डेढ़ सौ से डेढ़ करोड़ से ज़्यादा समर्थक हैं और किसी के पाला बदलने से, क्योंकि जो भी जा रहा है वो अपनी संभावनाओं देख के देख के जा रहा है कि उसकी क्या संभावना हो सकती है टिकट के मामले में। भाजपा में उनको अगर कह दिया गया है कि भाई आपकी कोई संभावना नहीं है तो दूसरी जगह टटोलने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे मैं नहीं समझता कि कोई बहुत फ़र्क पड़ने वाला है, लेकिन चुनाव के समय चुनावी माहौल को रंगीन बनाने के लिए इस तरह की खबरें थोड़ा सा माहौल में रस घोल देती हैं, ये ज़रूर है।
बड़ी दिलचस्प बात कही, चुनावी फिजा को रंगीन बनाने के लिए दल बदल एक बड़ी महत्वपूर्ण बात। सही है साहब, इसमें जो मसाला डोसा है वो आपको कहीं मिलेगा? अरे ये भी आ गए क्या, अरे गुरु अब तो पलट जाएगा मामला, वो उधर तो यार उनका बड़ा दबदबा है। और होता भी है कुछ लोगों का, और निश्चित तौर पर कई बार ऐसी स्थिति है, लेकिन ऐसा बहुत अधिक नहीं होता है, अधिकतर ये रंग भरने के लिए ही है। तो रंग भरते रहेंगे साहब, चुनाव का मौका है। फिरोज सिद्दीकी साहब, आपका पंजा इस समय बीजेपी को, बीजेपी के लोगों को अपनी तरफ खींच रहा है, हाथ बढ़ाकर कह रहा है शेक हैंड करिए, कांग्रेस के साथ आइए, वक्त है परिवर्तन का।
बिल्कुल सही बात है कि हम अगर शेक हैंड कर रहे हैं तो लोग भी शेक हैंड कर रहे हैं वहाँ से, और जनता शेक हैंड कांग्रेस से कर रही है, इसलिए जो भारतीय जनता पार्टी में शरण हो रहा है और लोग टूट टूट के कांग्रेस में आ रहे हैं।
जी
आप देखिए कि एक जन आशीर्वाद यात्रा चल रही है और एक जन आक्रोश यात्रा चल रही है। हमारे कार्यकर्ताओं के आप जन आक्रोश यात्रा की आप स्थिति देख लीजिए, ये सामने दिख रही है, दोनों फुटेज देख लीजिए। और सवाल ये है कि जो पार्टी अब, जो कैडर बेस्ड पार्टी थी, जिसको कुशाभाऊ ठाकरे ने गड़े चलो संगठन, गड़े चलो गड़े चलो के नारे के साथ शुरू किया था, वो उस कैडर बेस्ड पार्टी की स्थिति ये हो गई कि वो बाहर के लोगों को अपनी पार्टी में शामिल करने लगी, वो बाहर के लोगों को ताज बना लिया। और ये स्वर बहुत दिन से उठ रहे थे, सभी नेता कह रहे थे कि हमने न्यू बनाई और बोर्ड के दूसरों ने लगा लिए, तो हम न्यू के पत्थर थे, न्यू में मट्टी में दब गए और लोगों ने महल तान लिए। भारतीय जनता पार्टी ये सब चीज़ें देख नहीं पाई। एक बार सत्ता बनाने के लिए उसने अपने कई कार्यकर्ताओं की जो थी उसकी तिलांजलि दे दी। आप देखिए कि इनकी प्रवक्ता टीम देख लीजिए, उसमें कांग्रेस से आए तमाम दलों से आए लोग आ गए। आप इनकी कार्यकारिणी देख लीजिए, उसकी भी यही स्थिति है। हर जिले में एक नेता जो है वो, वो दूसरे दल से आया है और विधायक बना हुआ है। तो ये जब होने लगा और भारतीय जनता पार्टी ने कार्यकर कार्यकर्ता अब जो है भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ दिया उसने। अब नेता भी टूट रहे हैं और कार्यकर्ता भी टूट रहे हैं। देखिए गिरिजा शंकर शर्मा जी ने बहुत अच्छी बात की कि मैं 45 साल से भारतीय जनता पार्टी में था, मैं भारतीय जनता पार्टी की बुराई नहीं करूंगा, लेकिन अब मैं उस दल में इतना परेशान हो गया कि आज मुझे मजबूरी में बहुत दुखी मन से उस दल को छोड़ना पड़ रहा है। और ये ऐसा तमाम लोगों ने कहा। आप देख लीजिए दीपक जोशी जी को, वो तो उनके पिता तो बहुत आ, मतलब आ, उन्होंने तो भारतीय जनता पार्टी को खड़ा किया, मुख्यमंत्री रहे, वो स्वयं मंत्री रहे, उनको भी पार्टी छोड़ के आना पड़ा। तो जो अनबैलेंस्ड भारतीय जनता पार्टी में हो गया है, और भारतीय जनता पार्टी अपने सिद्धांत, अपनी विचारधारा, तमाम चीज़ों से जब वो हट गई तो अब उनके कार्यकर्ता जो हैं वो कांग्रेस में आ रहा है। हमने स्पष्ट बात की है, आइए, आपका स्वागत है, आपको टिकट चाहिए, आपको मंत्री पद चाहिए, जो भी आपको चाहिए, हमारी जिला कांग्रेस कमेटी से बात करिए, ब्लॉक कांग्रेस कमेटी से बात करिए, वो अनुशंसा लेके आएगी आपकी, तो हम आपको जो आप कहेंगे वो हम करने के लिए तैयार हैं। लेकिन प्रथम ये है कि आप ब्लॉक कांग्रेस कमेटियों, जिला कांग्रेस कमेटियों से चर्चा कीजिए। बस सीधी बात है हमारी स्पष्ट। हम टिकट भी देंगे तो ब्लॉक कांग्रेस कमेटी, जिला कांग्रेस कमेटी जब ये कह देंगे कि हाँ इनको दी जा सकती है टिकट, दे देंगे टिकट।
हम्म मनोज, दल बदल के कोई नियम नहीं होते और यही वजह है कि एक डेढ़ साल पहले कांग्रेस से बीजेपी में आए अनेक नेता, उनमें कोई बहुत बड़े नेता शामिल हैं, ऐसा तो अभी कोई बहुत बड़ा घटनाक्रम नहीं आया, लेकिन अनेक नेता जो अपने बड़े दिग्गज नेताओं के साथ कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए थे, वो फिर कांग्रेस में चले गए। अब इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, ये मुझे नहीं लगता कोई बहुत फ़र्क पड़ेगा। और इसी तरह बीजेपी जो है वो भी कांग्रेस से आने वाले लोगों को ले लेती है, जिसको अभी मैंने एक नेशनल टीवी चैनल पर बड़ा अच्छा शब्द देखा, एक विश्लेषणकर्ता का, बीजेपी की विलय नीति। अच्छा है उन्होंने हड़प नीति नहीं कहा, डलहौजी की तरह उन्होंने कहा विलय नीति, मर्जर है बीजेपी की, एक मर्जर पॉलिसी है। और निश्चित तौर पर बीजेपी बीजेपी के रणनीतिकारों ने इसको बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया, कांग्रेस को चोट पहुंचाने के लिए, उसको कमज़ोर करने के लिए। इसीलिए नेशन वाइड ये स्ट्रैटेजी बीजेपी की, मिशन लोटस भी रहा, कर्नाटक की बात कर लें या मध्य प्रदेश की बात कर लें। लेकिन अगर ये किसी रणनीति के तहत होता है तब तो फायदा है। क्या आपको लगता है कांग्रेस भी मिशन लोटस की तरह किसी रणनीति को अंजाम देने के मंसूबे मध्य प्रदेश में संजोएगी जब चुनाव अपने चरम पर पहुंच रहा है? क्योंकि कांग्रेस ने, आपने बखूबी कहा कि टिकट रोक कर उसने बीजेपी के धड़कते दिल वाले नेताओं का अट्रैक्शन बनाकर रखा है। जी जी।
देखिए शरद जी, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होगा। देखिए, कांग्रेस में और बीजेपी में फर्क है। जैसा मैंने शुरुआत में भी कहा कि कांग्रेस छोड़कर वो लोग गए थे जो किसी पद पर थे, मंत्री थे, विधायक थे, और जब गए तो जीत का अंतर भी बड़ा अंतर था। जो तीन हजार से जीता था वो तीस हजार से सत्तर हजार से भी जीतता हुआ हमने देखा, तो वो एक बड़ा फर्क था। लेकिन कांग्रेस के भीतर अभी जो लोग आ रहे हैं, जैसे मसलन दिलीप से, आप शेखावत की बात कर लीजिए, जो पहले विधायक रहे हैं, उन्होंने पार्टी छोड़ी, जाहिर है बड़ा क्लियर है कि टिकट नहीं मिलेगा तो फिर वहां से टिकट की उम्मीद की जा सकती है। ऐसे तमाम लोग, तो जहां जिसको जो देखिए, अब राजनीति विचारधारा की राजनीति नहीं है, चाहे बीजेपी की बात करें या कांग्रेस की, दोनों की अपनी अपनी विचारधाराएं कुछ नेताओं की हो सकती है, क्योंकि विचारधारा परिवार के लोग भी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में आ गए तो फिर विचारधारा कहाँ रह गई? पार्टी है सिर्फ इस बात की या विचारधारा की ना होकर व्यवस्था की पार्टी है, या फिर ये भी कहा जा सकता है कि स्वार्थ सिद्धि जिसे कहा जाता है कि समय जहां दम वहां हम, यदि यहाँ मौका नहीं तो कहीं और मौका मिल जाए। यदि जनप्रतिनिधि के रूप में आप सेवा करना चाहते तो बहुत सारी ऐसी जगह है, वो बीजेपी के भीतर भी हो सकती, कांग्रेस के भीतर भी, लेकिन पद की जो लालसा है उसमें जनता कहाँ रह जाती शरद जी, क्योंकि अपना पद देख रहा है आप, चालीस चालीस साल आप टिकट दिया आपको किसी पार्टी ने, आप बड़े मुद्दों पर रहे, तमाम तरह की जिम्मेदारियां निभाई, उसके बाद भी आप पार्टी छोड़ देते। वो कांग्रेस के भीतर भी देखा और बीजेपी के भीतर भी, तो मुझे नहीं लगता कि फर्क पड़ेगा, क्योंकि जनता बहुत समझदार है। और इस बीच में कितने बड़े नेता कौन ले पाएगा? क्या कांग्रेस के भीतर कोई ऐसा विधायक या मंत्री आएगा जो मंत्री है वर्तमान में और छोड़कर आ जाएगा कांग्रेस के भीतर, तो ये एक असर दिखा पाएगा।
जी।
लेकिन बीजेपी की ये तैयारियां हैं कि कुछ ऐसे बड़े चेहरे उनके साथ आ जाए, लेकिन कितना कौन कर पाएगा ये बड़ी बात है। पर मानकर चलिएगा कि ये चुनाव बहुत तकरार का है, दोनों चीजें इसमें दिखने वाली, जनाक्रोश की यात्रा भी चल रही जैसा आपने कहा, और जन आशीर्वाद, और दोनों यात्राओं को बंसल न्यूज कवर कर रहा है, तो जो चीजें नजर आ रही है, चुनाव दिलचस्प है, सब कुछ करते रहेंगे और अंततः क्या होने वाला है ये जनता बेहतर समझ रही है।
निश्चित तौर पर। और ज, जी, जनता अभी भी अपने मंतव्य को अपने भीतर संजोए है। दोनों पार्टियों के पास वो पहुंचती है, देखती भी है, दोनों पार्टियां भी उस तक पहुंचती हैं। लेकिन अभी तक आप ये कह सकते हैं कि हाँ, जनता जो सोच रही है, हालांकि बीजेपी के एक सीनियर लीडर कहते हैं कि छः महीने पहले जिस प्रदेश में चुनाव होते हैं या देश में चुनाव होते हैं, छः महीने पहले लोगों का मन बन जाता है। अगर उनकी बात हम सच्चाई माने तो मन तो बन चुका होगा। अब यह है कि इस मन को और निखारने का काम इन दोनों दलों में से जो अपनी अपनी संभावनाओं को निश्चित तौर पर बेहतर मान रहे हैं, मानना ही चाहिए। चुनाव लड़ने के लिए ही, जीतने के लिए ही लड़ा जाता है। दीपक जी, आपकी रणनीति ये रही कि कांग्रेस को कमज़ोर करना है, और चुनाव में मैं बिल्कुल इसको मानता हूं कि इसमें कोई गलत बात नहीं है। अगर आपकी जगह कांग्रेस भी मध्य प्रदेश में होती तो 2019-20 में वो भी वही करती जो बीजेपी ने किया। अगर एक धड़ा बीजेपी का आने वाला रहता उसके पास तो वो बखूबी स्वागत करती, जो भी नाम देती, लेकिन कोई मना नहीं करता इस तरह से जब खुद जो है जीत चल के आपके दरवाजे पे इस तरह से पहुंचती है। आप आगे क्या देखते हैं? क्या आप, मनोज कह रहे थे कि कुछ आपके यहाँ भी बड़े सरप्राइज हैं, आपके नेता बीच बीच में कहते हैं इंतजार कीजिए, आप देखिएगा क्या होगा।
देखिए, पहली बात तो ये शरद जी की भारतीय जनता पार्टी पंद्रह सोलह लोगों से शुरू हुई।
और आज पंद्रह सोलह करोड़ नहीं, पैंतीस करोड़ सदस्य हमारे कम से कम, और पैंतीस करोड़ लोग हमको वोट करते हैं। तो अगर हमारा इतना विस्तार हो रहा है तो जाहिर तौर पर हमारी जो खुलेपन की नीति है, स्वीकार करने की नीति है, खुले मन से स्वीकार करने की नीति है, और देश भर में किसी भी क्षेत्र के लोग हों, किसी भी अंचल के लोग हों, किसी भी सामाजिक पृष्ठभूमि के लोग हों, उनको अप, अपनी विचारधारा से जोड़ना और उस विचारधारा और विकास के एजेंडे के तहत कन्विंस करके जो विकास का हमारा आंदोलन है उस पर अपने साथ लेके चलना, ये हमारी रणनीति कह लीजिए या हमारी कार्य पद्धति कह लीजिए।
हम्म
उसी कार्य पद्धति के अंतर्गत हम आम आदमी को भी जोड़ते हैं, बड़े नेताओं को भी जोड़ते हैं। अब जो कांग्रेस की सरकारों में मुख्यमंत्री रहे हैं, मंत्री रहे हैं, केंद्रीय मंत्री रहे हैं, बड़ी संख्या में दर्जनों सांसद, सैकड़ों विधायक, उन सबको भी जोड़ा है। तो ये हमारी नीति है। हम हम कोई 140 करोड़ लोगों में से 15, 20 या 25 या 50 करोड़ नहीं, हम तो सारे 140 करोड़ लोगों को अपने विचारों को आत्मसात करने के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं।
हम्म।
तो जो भी आएगा उन सबका स्वागत है। रही बात इस चुनावी बेला की, तो चुनावी बेला में जो संवाद, जो टेबल के नीचे संवाद होते रहते हैं, वो संवाद का रिजल्ट है वो सही समय पे सामने आता है। अब कांग्रेस के साथ तो मजबूरी यह है कि इनको रोज़ कुछ ना कुछ करना है। इनके पास पोलिंग बूथ पे कार्यकर्ता नहीं है, इनके पास दर्जनों विधानसभा क्षेत्रों में प्रत्याशी नहीं है, तो अब ये लालच दे रहे हैं, भीड़ इकट्ठी करने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं से भी आ जाओ। और आज की बात नहीं है, कांग्रेस के बारे में तो पचास साल से कहते हैं कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। ये इंदिरा जी के बारे में कहने की बात शुरू हुई थी और सोनिया जी के तक चल रही है, तो चलने दो, लेकिन इससे कांग्रेस का विस्तार नहीं होगा, भाजपा अपने विस्तार के साथ चलती रहेगी।
मैं अगर मानूं कि भानुमति का कुनबा, आपकी बात को सच मानूं, तब भी भानुमति के इस कुनबे ने 2018 में प्रदर्शन तो आपसे बेहतर किया था, हालांकि बड़ा फोटो फिनिश था, लेकिन आपसे आगे निकल गया। तो भानुमति के कुनबे को भी कम नहीं समझना है। और यही वजह है कि इस बार आप यानी बीजेपी एड़ी चोटी का जोर लगा के हर चीज़ को खुर्दबीन से देख कर माइक्रोस्कोपिक विजन के साथ आगे बढ़ रही है, which is very good for the democracy, क्योंकि ये बहुत अच्छा है कि दोनों ही दल इस बार जैसे लड़ रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ही ज़बरदस्त भिड़ंत होने जा रही है। जी फिरोज सिद्दीकी साहब।
देखिए, ऐसा है कि स्पष्ट बात यह है कि जैसा आपने कहा ना कि छः महीने पहले जनता मन बना लेती है, एक हवा अपना रुख बता देती है, और इनके कार्यकर्ताओं को भी अब ये समझ में आ गया कि भारतीय जनता पार्टी अब सत्ता में नहीं रहने वाली। देखिए, जितने भी लोग कांग्रेस को ज्वाइन कर रहे हैं वो सब जमीनी कार्यकर्ता जो हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं। अगर आप शेखावत जी को बा, बात करें तो अपेक्स बैंक के अध्यक्ष रहे। आप अगर दीपक जोशी जी की बात करें, वो भी कोई आज बोध सिंह भगत जी आए, वो पूर्व सांसद हैं, इससे पहले भी एक पूर्व सांसद आ चुके। तो जो जमीनी कार्यकर्ता हैं वो कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। और रही बात भानुमति का कुनबा, तो बीजेपी से अच्छा भानुमति का कुनबा कहाँ है? आप देखिए, राम खिलावन पटेल बसपा से है, पूरी आधे से ज़्यादा कैबिनेट कांग्रेस से। आप जो आपके जो विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम वो कम्युनिस्ट है, तो ऐसे और आम आदमी पार्टी और ये वो तो अभी बहुत सारे लोग मिलेंगे। तो भानुमति का कुनबा तो जो है वो है, जो मैं फिर कहूंगा कि जो कुशाभाऊ ठाकरे ने जिस पार्टी को गढ़ा था वो एकदम बिल्कुल प्योर पार्टी थी। आज वो कहाँ है भारतीय जनता पार्टी? और जो भारतीय जनता पार्टी के हालात हैं वो भी आप देख लीजिए कि उनका देव दुर्लभ कार्यकर्ता पन्ना प्रमुख जो है वो जनदर्शन यात्रा में नहीं आ रहा। तो अब जब वो ही नहीं आ रहा है तो बाकी के लोगों की क्या स्थिति। और एक चीज आप याद रखिएगा Vijayvargiya ji, BJP cadre based party है और अगर उसमें शरण हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी बहुत जबरदस्त अलार्म बज रहा है आपकी पार्टी के लिए।
चलिए चलिए दीपक जी, बहुत कम वक्त है मेरे
और कांग्रेस मास
नहीं, मुझे
पास
बेस्ड पार्टी है।
मुझे इतना ही कहना है दो वाक्यों में कि फिरोज जी ने ये स्वीकार कर लिया कि भाजपा कितनी इंक्लूसिव पार्टी है।
जी।
कम्युनिस्टों से लेकर बहुजन समाज पार्टी तक के नेता भाजपा के भगवा रंग, भगवा रंग को स्वीकार करने में, भगवा रंग को स्वीकार करने में हमारे, देखिए, हाँ पूरी
आप अच्छे, ये भानुमति के कुन-, भानुमति के कुनबे का ये आप बहुत अच्छा है, बहुत मतलब दोनों डेफिनेशन
चलिए
बात,
आप ही
चलिए
पूरी बात,
गढ़ेंगे।
चलिए चलिए चलिए
आप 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 आज भी कहलवा लीजिए शंकर सिंह बघेला से कि वो संघ के स्वयंसेवक हैं कि नहीं है, तो वो आज भी हैं।
चलिए चलिए, अब मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा, आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा। ये क्रम चलता रहेगा, दोनों पार्टियों में चलता रहेगा।
<laughs>
लेकिन देव दुर्लभ कार्यकर्ता भले ही बीजेपी की तरफ से एक बहुत सुंदर पोइटिक एक्सप्रेशन है, काव्यात्मक अभिव्यक्ति है उस कार्यकर्ता के लिए जो सबसे बड़ा सेनानी है चुनाव का, लेकिन उस कार्यकर्ता को उस मंजर तक मत लाइए, चाहे वो बीजेपी का हो, चाहे वो कांग्रेस का हो, किसी पार्टी का हो, कि जैसा हमारे भोपाल के ही शायद कैब भोपाली साहब का शेर था, नहीं तो ये कार्यकर्ता अच्छे अच्छे नेताओं को वहाँ पहुँचा देता है कि कौन आया है यहाँ, कोई ना आया होगा, मेरा दरवाज़ा हवाओं ने हिलाया होगा। तो ये ख्याल ज़रूर रखिए कि इस देव दुर्लभ कार्यकर्ता को सम्मान, मान, उसकी ज़रूरतों का ख्याल, ये सब रखिए साहब, क्योंकि असली लड़ाका यही है। बहुत शुक्रिया फिरोज सिद्दीकी साहब, बहुत धन्यवाद डॉक्टर दीपक विजयवर्गीय, बहुत शुक्रिया मनोज जी। और आगे देखिए खास शो, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की लाडली से बातचीत, द लाडली शो, एक खास शो एक्सक्लूसिवली सिर्फ बंसल न्यूज पर।